नसरुद्दीन होजा नसरुद्दीन होजा को कुछ लोगों के सामने भाशन देने को कहा गया ये लोग भी क्या मुसीबत है? ये लोग मुझसे क्यों कुछ सुनना चाते है? देखो इनसे अगर छुटकार आपा सकूँ आप मेंसे क्या कोई ये जानता है कि मैं क्या बोलने वाला हूँ नहीं नहीं आप लोग मंद बुद्धी मालूम पड़ते हैं माफ कीजिए मैं आपके बीच भाशन देकर समय नहीं बर्बाद कर सकता मैं जानी ही वाला था कि एक मुल्दा ने उसे रोक लिया नहीं नहीं माशाय क्रिपया लोट कर उनसे कुछ कहिए जोर दे रहे हो तो सो होजा आपने शोताओं के सामने गया और उनसे फिर वहीं सवाल किया आप मेंसे क्या कोई ये जानता है कि मैं क्या कहने वाला हूँ इस बार हमें मुर्ख नहीं बनना चाहिए हाँ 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 हम जानते हैं कि आप क्या कहने वाले हैं जानते हैं तो ऐसी हालत में कुछ और कहना सबे के बरबादी होगी होगी ना लेकिन एक बार फिर नहीं नहीं होजा क्रिपया लोट जाए और उनसे कुछ कहिए ठीक है तैयार रहो तीसरी बार हमें मुर्ख नहीं बनना आए हम फिर मिले अच्छा आप में से क्या कोई ये जानता है कि मैं क्या कहने वाला हूँ हाँ हम जानते है मेरा मतलब है कुछ जानते है और कुछ नहीं क्या जो दिराई भरा इत्तर है ऐसी हालत में जो जानते है वे उन्हें बता दे जो नहीं जानते है और इसके साथ ही होजा चला गया और इस बार किसी ने उसे रोकने की कोशिश नहीं की